क्रांती कारियों की श्रेणे में आज हम बात करेंगे महारानी लक्ष्मी बाई के बारे में महारानी लक्ष्मी बाई का जन्मा उन्नीस नवंबर अठारा सो अठाईस में वाराण सी में हुआ था रानी लक्ष्मी बाई के पिता का नाम मोरोपन तामबे और माता का नाम पागीर्थी बाई था बजपन में लक्ष्मी बाई का नाम मनिकरणी का था लेकिन प्रेम से सब उसको मनु बाई के नाम से जानी जाती थी उसके पति का नाम गंगादर राव था और उसके दो पुत्रों का नाम दामोदर राव और आनंदर राव था जो की दामोदर राव दतक पुत्र थे गंगादर राव से साधी के बाद उसका पुत्र प्राप्त होता है किन्तु चार महिने में उसका मृत्यू हो जाता है इस दुख के आखाद से उसका पति गंगादर राव की मृत्यू हो जाती है पति के निदन के बाद भी वो खबराई नहीं अपने परिवार के बालक को दतक पुत्र लेते है लेकिन अंग्रेज सरकार ने दतक पुत्र का अस्विकार किया जासी को अंग्रेज राजिय में मिलाने की कोशना की रानी लक्ष्मी बायने अंग्रेज को ललकारा की में जासी नहीं दूंगई अंग्रेज विरूद विद्रो की कोशना कर दी अंग्रेज विरूद विद्रो में हजरत महल बादुर्शा जफर नाना सहाब मर्दन सी तात्या तोपे जैसे अनेक राजावने रानी लक्ष्मी बाय को साथ दिया अंग्रेज अबसर हयुरोज ने इस विद्रो को दबाने का बहुत प्रेत्न किया महारानी लक्ष्मी बाय ने अंग्रेज के सामने साथ दिन तक विर्था पूर्वक सामना किया और अंग्रेज को बेहाल कर दिया अपनी विर्था का परिजय दिया अपने बेटे दामोदर राव को साथ में पीट पर बांद कर बहुत दिन यूद किया किन्तु अंग्रेज की विशाल सेना के सामने महारानी लक्ष्मिबाई का कोडा पूरी तरख ठक गया था और खायल हो जाता है फिर भी रानी लक्ष्मिबाई अतास नहीं हुई नाना सहेब और तात्या तोपे का साथ सहकार लेकर गौालियर पर आक्रमन किया अंग्रेज सरकार रानी लक्ष्मिबाई की विर्ता देखकर स्तब रह गई तब अंग्रेज अप्षर है रोज ने अठारा सो अठानवे में चारो और से महारानी लक्ष्मिबाई को गेर लिया और अंग्रेज के सामने वीर्ता पुर्वक लड़ते लड़ते अठारा जुन अठारा सो अठानवे में गौालियर में वीर गती को प्राप्त हो जाती है इसलिए कहा जाता है खुब लड़ी मर्दानी वह तो जासी वाली रानी थी महारानी लक्ष्मिबाई ने एक सुत्र दिया था कि मैं जासी नहीं दूंगी एसी महान विरांगना अंत में वीर गती प्राप्त करती है एसी महान सोर्यवीर महान सासीक महान लड़ायक महान विरांगना और रिर्णादाईनी रानी लक्ष्मिबाई श्त्री पात्र के रूप में विश्व में इत्यास में अमर रहेंगे मारणी लक्ष्मबाई को मेरा सत्जत प्रणाम अपने देश के लिए अपना प्राण समर्पित कर देनी वाले एसी महान विरांगना के बारे में सब लोग जान सके इसलिए इस वीडियो को सब्सक्राइब लाइक और सेर करना मत पुलिए जै भारत